जय हिंद साथियों, एक बार फिर से सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग head radio operator की तैयारी कर रहे थे दोस्तों, उसी की सीरीज में हम ये practice set नंबर 11 लेकर के आए हैं दोस्तों, जो कि आपका साइंस का रहने वाला है practice set. इसमें मैं टोटल 20 क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, ये practice set मैंने यूथ कंपटीशन टाइम से लिया है, जो कि आपका practice set आता है। और दोस्तों, अगर आपके पास ये बुक है तो बहुत अच्छा, नहीं तो मैं इसका पीडीएफ आपके टेलीग्राम चैनल पर मैं अपने दे दूंगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, ये आपका सिलेबस है head radio operator का साइंस का, जो कि आपके 9 चैप्टर रहने वाले हैं साइंस के आपके head radio operator में। और दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए सबसे अच्छी बात ये है साइंस में कि आपके जो 9 चैप्टर है ना, इन्हीं में से आपके 50 नंबर क्लियर होने वाले हैं, यानी कि 50 नंबर का इन्हीं में से आएगा। और दोस्तों, आपको साइंस में पता ही है, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, यानी कि आपके 50 नंबर जो हैं बिल्कुल क्लियर हैं अगर आपने 9 चैप्टर को क्लियर कर लिया। ठीक है दोस्तों, और उम्मीद है कि आपने कॉन्सेप्ट और थ्योरी तो पढ़ ली होगी, आप सिर्फ आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, जो कि मैं डेली करा रहा हूँ। और दोस्तों, आपको प्रैक्टिस में ज़्यादा समय भी नहीं देना है। मैं जो हमारी डेली के वीडियो आती है 15 से 20 मिनट की, आप इसको देखिएगा। और दोस्तों, जो आपको जो कॉन्सेप्ट आपसे ना बना ना बने, उसका पहली बात तो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता हूँ वीडियो में, अगर फिर भी समझ में ना आए तो आप किसी बुक से या फिर नेट से देखकर उसको क्लियर कर सकते हैं। और दोस्तों, आपका 15 से 20 मिनट ये हो गए, और 20 मिनट और मान लीजिए भाई आपके 40 मिनट आपको लगभग देना है डेली का साइंस में, और इससे ज़्यादा आपको समय नहीं देना है। इस, और जो आपका समय बचेगा उसमें आपको आपका मैथ हो गया, यानी कि आपकी एक सामान्य हिंदी हो गई, सामान्य ज्ञान हो गया, मैथ और रीजनिंग। दोस्तों, इनमें आपको समय ज़्यादा देना है। और साइंस की जो प्रॉब्लम है वो आप हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, मैं आपको डेली प्रैक्टिस तो कराऊंगा ही, साथ में आपको कॉन्सेप्ट भी बताता चलूँगा। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों, साइंस में आपको मैंने बता ही दिया कि सबसे अच्छी बात यही है कि आपको 9 चैप्टर से ही पूछा जाएगा, कहीं बाहर से आपके क्वेश्चन नहीं बनेंगे। अब चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं practice set. अब पहला क्वेश्चन देखिए, अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों, अनौपचारिक का सबसे पहले आप मतलब समझिए। अनौपचारिक का मतलब होता है कि जो चीज़ यदा कदा यूज की जाए, यानी कि हर समय जिसका यूज ना हो। ठीक है दोस्तों, अनौपचारिक का मतलब यही होता है। तो दोस्तों अनौप और इसमें पूछा गया खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आपको पता ही है कि खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए प्रकाश वर्ष का ही यूज किया जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी तने हुए रबर बैंड में किस प्रकार की ऊर्जा होती है? तो दोस्तों आपका जो रबर बैंड होता है उसमें आपकी स्थितिज ऊर्जा होती है। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दोस्तों प्रकाश वर्ष के बारे में एक चीज़ और आप जान लीजिए, एक प्रकाश वर्ष में nine point four six into ten to the power fifteen metre होते हैं। ठीक है दोस्तों, मीटर, ये आपको ध्यान रखना है, nine point four six into ten to the power fifteen metre होते हैं एक प्रकाश वर्ष में। ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, आपको ध्यान रखना है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि एक वस्तु का वेग उसके प्रारंभिक वेग का दोगुना हो जाता है तब इसकी गतिज ऊर्जा इसकी प्रारंभिक गतिज ऊर्जा की एन गुनी हो जाती है, एन का मान क्या है? तो दोस्तों इसमें आपको सिंपली ये बताना है कि किसी वस्तु का वेग पहले बी था और उसके बाद प्रारंभिक वेग का दोगुना यानी कि उसके बाद टू बी हो गया, तब इसकी गति ऊर्जा इसकी प्रारंभिक गति ऊर्जा की कितनी गुनी हो जाती है। ठीक है दोस्तों, ये बताना है आपको। तो दोस्तों आपको सिंपली पता होगा काइनेटिक एनर्जी जो आपकी होती है, kinetic energy K E is equal to half M V square. तो दोस्तों बी की जगह पर आप टू बी कर दीजिए, तो दोस्तों हाफ एम, तो क्योंकि दोस्तों द्रव्यमान तो घटाया बढ़ाया नहीं गया, द्रव्यमान तो उसका उतना ही होगा, इंटू बी स्क्वायर करेंगे यानी कि टू बी का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, टू का square four into B square. ठीक है दोस्तों, यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर टू बचेगा। तो दोस्तों यहाँ से आपका जो निकल के आएगा, तो दोस्तों यहाँ से टू को चार से कैंसिल नहीं करेंगे दोस्तों, इसको one by two M V square ही रहने देंगे, जिससे कि दोस्तों आपको थोड़ा आसानी होगी, क्योंकि दोस्तों हाफ एम बी स्क्वायर ही आपकी काइनेटिक एनर्जी होती है के ई। तो दोस्तों आपको क्या यहाँ पर चेंजमेंट देखने को मिला, यानी कि जो आपकी गति ऊर्जा थी वो चार गुनी हो चुकी है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जब कोई वस्तु एक समान वृत्तीय गति से घूर्णन करती है तो प्रत्येक बिंदु पर इसका बदल जाता है, यानी कि कौन सी ऐसी क्वांटिटी है जो कि बदलती रहती है प्रत्येक पॉइंट पर। तो दोस्तों आपका जो वेग होता है ना, वो दोस्तों जब भी एक समान वृत्तीय गति होगी तो वेग हमेशा चेंज होता रहेगा। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि पृथ्वी व सूर्य के बीच की दूरी वर्तमान दूरी की आधी होती है तो एक वर्ष में दिनों की संख्या होती। दोस्तों इसमें ये बोला कि पृथ्वी व सूर्य के बीच की दूरी जो है वर्तमान दूरी की अगर आधी हो जाए तो एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी हो जाएगी, ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसमें जब आपने ग्रेविटेशन चैप्टर पढ़ा होगा तो दोस्तों उसमें जो आप आपका पृथ्वी का आवर्तकाल जो होता है T equal to two pi under root R E plus H का whole cube upon G R E. तो दोस्तों इसमें ये जो फार्मूला है इसमें जब आप वैल्यू लगाएंगे, यानी कि एच वन को तो आपको एच ही रहने देना है, यानी कि पहले जो दूरी थी पृथ्वी और सूर्य के बीच की वो आपको एच मान लेनी है, और जो जो दोस्तों उसके बाद वर्तमान दूरी की आधी यानी कि एच टू जो होगा उसको एच बाई टू आपको मान लेना है। तो दोस्तों ये आपके दो इक्वेशन बनेगी और दोनों इक्वेशन को जो आप कंपेयर कराएंगे उसके बाद जो आपकी वैल्यू निकल के आएगी वो आएगी आपकी तीन सौ पैंसठ अपान आ जाएगी, उसके बाद आपका वन ट्वेंटी नाइन पॉइंट फोर हो जाएगा। तो दोस्तों जो पॉइंट फोर होगा वो आपका ऑप्शन में नहीं दिया है, लेकिन दोस्तों आपका जो वन ट्वेंटी नाइन तो दिया ही है, ये आपका आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ दो चार फार्मूले आपको ग्रेविटेशन चैप्टर में पढ़ लेने उनको, और ये इसका मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। केपलर के दूसरे नियम का परिणाम। तो दोस्तों आपका जो केपलर का दूसरा नियम होता है वो आपका कोणीय संवेग संरक्षण के नियम पर आधारित होता है। और दोस्तों ये भी मैं आपको बता।